हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Nokia C12 Pro Android mobile phone में अगर आपके मोबाइल फ़ोन के wifi connected होने पर भी वाईफाई का internet नहीं चल रहा है तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं। तो चलिए आप वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि हमारा वाईफाई जो है ना कनेक्टेड होता है लेकिन वाईफाई का internet काम नहीं करता है, ठीक है ना। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको करना क्या है, देखिए दोस्तों, आपको जो है ना सबसे पहले तो अपने मोबाइल फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग को आपको रीसेट करना है, ठीक है। देखिए दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि हमारे जो है ना मोबाइल फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग जो है प्रॉपरली कभी कभार ठीक से काम नहीं करती है, जिसकी वजह से भी हमारे वाईफाई के internet में प्रॉब्लम देखने को मिलती है। तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करने के लिए आपको अपने मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है, ठीक है। सेटिंग पेज को ओपन करिए, इसमें आपको जो है ना सबसे नीचे आपको सिस्टम का ये ऑप्शन टैप करना है, इसके अंदर आपको रीसेट ऑप्शन टैप करना है, इसके अंदर आपको सबसे ऊपर ये reset wifi mobile and Bluetooth पर टैप करना है। तो ये जो तीन सेटिंग आप देख रहे हैं ना, वाईफाई, मोबाइल डेटा, ब्लूटूथ, ये तीनों सेटिंग आपके मोबाइल फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग में पहले से इंक्लूडिंग रहती है, ठीक है। आपको इसे नीचे की साइड रीसेट सेटिंग पे टैप करना है। अब इसके अगले पेज में आपको इसे फिर से रीसेट सेटिंग पे दोबारा टैप करना है। तो आपको है ना थोड़ी देर में आपको नीचे की साइड यहाँ पे लिखा हुआ आएगा, ये देखिए network setting have been reset. इस तरीके से आप जो है मोबाइल फोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट कर देंगे तो इससे आपके जो वाईफाई के internet की प्रॉब्लम है वो आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर जो है ना आपको अगला प्रोसेस करना क्या है कि आपको है ना अपने मोबाइल फोन को एक बार रीस्टार्ट करना है, ठीक है। मोबाइल फोन को रीस्टार्ट करने के लिए मोबाइल फोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है, ठीक है। आपकी स्क्रीन के सामने ये वाला पेज आएगा छोटा सा, इसमें आपको रीस्टार्ट पे टैप करना है, ठीक है। इससे क्या होगा ना कि आपका मोबाइल फोन जो है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो वो प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाती है फोन को रीस्टार्ट करने से, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस ये करना है, आपको है ना अपने मोबाइल फ़ोन की एपीएन सेटिंग को आपको रीसेट करना है, ठीक है। मोबाइल फ़ोन की एपीएन सेटिंग को रीसेट करने के लिए मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए। सेटिंग पेज में आपको जो है ना सबसे ऊपर ये नेटवर्क एंड internet पे टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको ये मोबाइल नेटवर्क का ऑप्शन मिलेगा, इसे टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको है ना सबसे नीचे की साइड ये एक्सेस पॉइंट नेम का ऑप्शन टैप करना है। तो आपका अगला पेज है आपका एपीएन का होगा। एपीएन के इस पेज में आपको सबसे ऊपर ये थ्री डॉट पे टैप करना है। एक छोटा सा पेज आएगा, इसमें आपको रीसेट टू डिफॉल्ट के इस ऑप्शन पर टैप करना है। तो आपको जो है ना थोड़ी देर में यहाँ पे नीचे लिखा हुआ आ जाएगा, ये देखिए रीसेट डिफॉल्ट एपीएन सेटिंग। तो आप इस तरीके से अपने मोबाइल फोन की एपीएन सेटिंग को आप रीसेट कर देंगे तो इससे आपके वाईफाई के internet की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों अगला प्रोसेस आपको ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फोन का ना सॉफ्टवेयर एक बार चेक करना है कि वो अपडेटेड है या नहीं है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि हमारे फ़ोन के सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, या फिर अपडेट आता है तो कभी कभार हमें पता नहीं लगता है। तो मोबाइल फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर होता है वो हमारा अपडेटेड ना होने के कारण भी हमारे फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में कुछ प्रॉब्लम्स आने लगती हैं। तो आपके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट है या नहीं आपको चेक कैसे करना है, देखिए इसके लिए आपको सबसे पहले तो मोबाइल फ़ोन का internet आपको चालू रखना है, ठीक है।
इसके बाद आपको मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको जो है ना सबसे नीचे की साइड सिस्टम पे टैप करना है। इसके अंदर आपको सबसे नीचे सिस्टम अपडेट पे टैप करना है। तो आपको इस वाले पेज में अगर कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल अगर लिखा हुआ दिखाई देता है, उसे आपको टैप कर देना है। इससे आपके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट हो जाएगा और आपके वाईफाई की internet की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अब आपको सबसे आखिरी प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने फ़ोन को रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, फ़ोन को आपको रीसेट तभी करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते हैं, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है। अदरवाइज फ़ोन को रीसेट करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। इसमें आपको जो है ना सबसे नीचे सिस्टम पे टैप करना है, इसके अंदर रीसेट ऑप्शन टैप करना है, इसके अंदर आपको erase all data factory reset पे टैप करना है। इससे आपका फ़ोन रीसेट हो जाएगा और आपके वाईफाई के internet की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फ़ोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है कि आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करने हैं, उसके बाद ही आपको फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपको जितने भी प्रोसेस आपको बताए सारे आपको यूज़ करने हैं, तो इससे आपके वाईफाई के internet की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी।